नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ वंदना। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, जिसकी तैयारी राजनीतिक दलों के द्वारा शुरू कर दी गई है। बता दें कि एक तरफ जहां कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी के द्वारा महिलाओं से चुनावी वादे किए जा रहे हैं, महिलाओं को लेकर सिक्स एस फॉर्मूला जारी किए गए हैं, जिसमें महिलाओं से कई वादे प्रियंका गांधी ने किया है। तो हम आपको बता दें, वहीं दूसरी ओर सत्ता में बैठी बीजेपी भी जनता को साधने की कोशिश कर रही है। बता दें कि जनता को लुभाने को लेकर कई योजनाएं लाए जा रहे हैं और अब कई बड़े अभियान भी जनता को लुभाने के लिए बीजेपी के द्वारा किए जाने हैं। तो क्या है पूरी जानकारी, आइए बताते हैं आपको हम विस्तार से। चुनाव की तैयारी में अपने सियासी प्रतिद्वंदियों से आगे दिख रही बीजेपी अब देश भर में लोगों की राय मशवरा लेने वाली है। बता दें कि पार्टी चुनाव से पहले आकांक्षा पेटी लेकर लोगों के बीच जाएगी। ये वो बक्सा होगा जिसमें लोग इस बात का सुझाव दे सकते हैं कि वो बीजेपी के संकल्प पत्र में किन बातों को शामिल करना चाहते हैं। इसकी रूपरेखा तैयार हो चुकी है। पार्टी जल्द ही तारीख की घोषणा भी करने वाली है। बीजेपी चुनाव से पहले घोषणा पत्र की जगह विजन डॉक्यूमेंट लाती रही है। चुनावी तैयारियों में बीजेपी कोई कसर नहीं रखना चाहती। पार्टी यूपी चुनाव के लिए संकल्प पत्र जारी करेगी, लेकिन इससे पहले पार्टी के रणनीतिकारों ने उत्तर प्रदेश के लोगों तक पहुंचने की योजना बनाई है। पार्टी सुझाव आमंत्रित करने के लिए लोगों के बीच जाएगी। प्रदेश की सभी विधानसभाओं में ये आकांक्षा पेटियां रखी जानी है। बता दें कि 2017 विधानसभा चुनाव में भी भाजपा ने संकल्प पत्र बनाने से पहले लोगों से सुझाव मांगे थे। पार्टी का दावा है कि उसके बाद पार्टी के इस आधार पर अपना संकल्प पत्र तैयार किया गया था। उस वक्त बीजेपी ने इस बात को कहा था कि रोजगार के अवसर बढ़ाने, महिलाओं के खिलाफ अपराध रोकने जैसे मुद्दों पर लोगों ने अपनी राय रखी है। लोग चाहते हैं कि ये बदलाव हो, इसलिए बीजेपी ने अपने संकल्प पत्र में इन मुद्दों को शामिल किया है। बीजेपी ने कहा था कि लोग राम मंदिर का निर्माण भी चाहते हैं। संकल्प पत्र में भी राम मंदिर को प्रमुखता से शामिल किया गया था, जबकि उस समय इसका मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था। बीजेपी ने यह भी कहा था कि प्रदेश की सपा बसपा सरकारों ने कुछ नहीं किया है, इसलिए लोगों को बीजेपी से उम्मीदें हैं। इस बार स्थिति इससे अलग है। इस बार पूर्ण बहुमत से बीजेपी की सरकार ने सिर्फ पाँच साल पूरे कर रही है, बल्कि बीजेपी इस बात का दावा भी कर रही है कि योगी सरकार ने उत्तर प्रदेश की तस्वीर बदल दी है।
बीजेपी और सरकार का दावा है कि जनता की ज़्यादातर उम्मीदें योगी सरकार ने न सिर्फ पूरी की है, बल्कि एक नया उत्तर प्रदेश भी बनाया है। यही बात बीजेपी के लिए चुनौती है। हालांकि पार्टी के रणनीतिकार इसे चुनाव पूर्व ग्राउंड पर एक सर्वे भी मान रहे हैं। अभी बीजेपी के कई अभियान चल रहे हैं जिसमें पार्टी के लोगों से सीधा संपर्क कर रही है। मिली जानकारी के मुताबिक ये राजनीतिक दल का जनता से अपने रिश्ते रिवाइज करने का अभियान है। जिन लोगों से बीजेपी के कार्यकर्ता सुझाव के लिए संपर्क करेंगे, उन लोगों में कुछ भी बात संकल्प पत्र में आ गई तो वो न सिर्फ इस बात को मानेगा, बल्कि पार्टी का चुनाव से पहले ये लोगों तक सीधे पहुंचने का अभियान भी होगा। बता दें कि भले ही पार्टी का ये एक अभियान है, लेकिन हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि एक काफ़ी ज़्यादा सकारात्मक पहल भी बीजेपी के द्वारा ये की जा रही है। यूपी बीजेपी के उपाध्यक्ष विजय बहादुर पाठक कहते हैं कि बीजेपी जन सरोकार की बात करती है, इसलिए जन आकांक्षाओं को जानना भी ज़रूरी है। हमारे प्रधानमंत्री मोदी भी इसे महत्व देते हैं। आप अपने मन की बात में लोगों से भी वो सुझाव मांगते हैं। हम दूसरे सियासी दलों की तरह नहीं हैं जिनको जन सरोकारों से कोई लेना देना नहीं, हम लोगों के बीच जा रहे हैं। तो हम आपको बता दें कि आने वाले विधानसभा चुनाव के पहले बीजेपी आकांक्षा पेटी के द्वारा लोगों के सुझाव जानने की तैयारी में जुट चुकी है। एक तरफ जहां कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी ने कुछ दिन पहले सिक्स एस फॉर्मूला जारी किया यूपी की महिलाओं के लिए, तो अब दूसरी ओर बीजेपी लोगों के बीच जाकर उनके सुझाव जानेगी और उसके बाद ही चुनावी वादे लोगों से लोगों के आवश्यकता के अनुसार करने का प्लान तैयार कर रही है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहे News4Nation. धन्यवाद।